अगर आप किसी भी Competitive Exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये platform का saar sangrah आपको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इसमें सभी सब्जेक्ट का आपका one liner दिया हुआ है, जिसमें आपका 16000 प्लस क्वेश्चन होने वाला है और इसमें सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक का सभी NCERT का निचोड़ इसमें दिया गया है। आज का वीडियो नंबर होने वाला है 66, तो चलिए शुरू करते हैं। संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों वाले भाग में से निकालकर किसमें स्थान दिया गया, यानी संपत्ति के अधिकार को निकालकर अनुच्छेद 300 ए में डाल दिया गया। संविधान सभा की पहली बैठक किस तिथि को हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। संविधान के कौन से भाग में राज्यों से पंचायती राज प्रारंभ करने की अपेक्षा की गई? नीति निर्देशक तत्वों में पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने का दिया गया है। भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? अटॉर्नी जनरल भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। संसदीय विशेषाधिकार से क्या अभिप्राय है? सांसदों को प्राप्त विशेषाधिकार, यही है संसदीय विशेषाधिकार। यह कथन किसका है कि चाहे मैं आपसे सहमत नहीं हूं पर आपके विचार स्वतंत्र की विचार स्वतंत्रता की रक्षा करूंगा, वाल्टेयर का, वाल्टेयर का यह कथन था। उसके बाद लोकतंत्र को लोगों का, लोगों द्वारा लोगों के लिए शासन के रूप में किसने परिभाषित किया था? अब्राहम लिंकन, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति हुआ करते थे। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिपरिषद के सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत प्रतिपादित है? अनुच्छेद 75 के 3 में प्रतिपादित है। संसद के किसी सदन में गणपूर्ति के लिए नियत संख्या है। सदन की सदस्यता का एक बटा दसवां भाग संसद की गणपूर्ति के लिए आवश्यक है। उच्चतम न्यायालय द्वारा किस मामले में दिए गए निर्णय से मिनर्वा मिल्स के मामले में दिए गए निर्णय की पुनः अभी पुष्टि हुई है? केशवानंद भारती मामले में। भारत में पहली बार कब राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था? उन्नीस सौ बासठ में घोषित किया गया था। भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों की मान्यता किस आधार पर दी की गई थी? कुल जनसंख्या के साथ उस वर्ग की जनसंख्या के अनुपात के आधार पर की गई थी। संसदीय सरकार में मंत्रिमंडल उत्तरदायी है विधायिका के प्रति। भारतीय संविधान किस न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति की व्यवस्था करता है? सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है। संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास किसकी शक्तियों से संबंधित है? राज्यसभा की शक्तियों से संबंधित है। संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का नाम कौन निर्देशित करता है? लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर निर्देशित करता है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया से संबंधित है? अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग लगता है। केंद्र एवं भारत के केंद्र एवं भारत के राज्य के बीच शक्ति के वितरण संबंधी तीन सूचियों के नाम बताइए। संघ सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची। भारतीय संविधान के अनुसार कौन युद्ध की घोषणा करने अथवा शांति की स्थापना करने के लिए वैधानिक रूप से सक्षम है? तो वह है राष्ट्रपति सक्षम है। तारकुंडे समिति और गोस्वामी समिति का संबंध भारतीय राज्य व्यवस्था के किस पहलू से है? चुनाव व्यवस्था में अमूल सुधार से संबंधित है। किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों में संशोधन करने के लिए संविधान सभा बुलाए जाने का सुझाव दिया था? गोलकनाथ का मामला उन्नीस सौ सड़सठ। महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण भारतीय संविधान में जिस संशोधन को करके दिया गया वह है तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। किस राज्य के राज्यपाल को अनुसूचित जनजाति के संदर्भ में विशेष शक्तियां प्रदान की गई है? अरुणाचल प्रदेश में प्रदान की गई है। हमारी राष्ट्रीय एकता को भंग करने के लिए फूट डालो और शासन करो की नीति को किसने अपनाया? ब्रिटिश शासकों ने अपनाया था। किस संविधान संशोधन में उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की आयु साठ वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई है? पंद्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस में किया गया था। यह वीडियो सीरीज आप सभी को कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसकी प्रीवियस वीडियो को देखने के लिए चैनल के प्लेलिस्ट पे जा सकते हैं। संसदीय शासन में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? प्रधानमंत्री के पास होती है। किसने कहा था राज्य कानून की संतान और जनक दोनों है? मैकाइवर ने कहा था। भारत का प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन था? मोरारजी देसाई। भारत के संसदीय इतिहास में प्रथम बहिर्गमन किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने किया था। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत संसद राज्य सूची के किसी विषय पर राष्ट्रीय हित में कानून बना सकती है? अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत कानून बना सकती है। किस संवैधानिक पद धारक को जो जो संसद का सदस्य नहीं है संसद के समक्ष अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत करने के लिए बुलाया जा सकता है? महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल अटॉर्नी जनरल। लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस किस स्तर पर होती है? द्वितीय वाचन में बहस होती है। अन्याय का जन्म वहाँ होता है जहाँ समान लोगों के साथ असमान व्यवहार किया जाता है और इसी तरह जब असमानों के साथ समान व्यवहार किया जाता है। यह किसका कथन है? अरस्तु का यह कथन है। भारतीय संविधान सभा को आयोजित एवं संगठित करने का वैधिक आधार था कैबिनेट मिशन। भारत के प्रशासनिक सुधार आयोग ने लोकपाल तथा लोकायुक्त संस्था की स्थापना की सिफारिश किस वर्ष की थी? उन्नीस सौ सड़सठ में की थी। भारत में व्यय का लेखा तैयार करने का उत्तरदायित्व तो किसका है? महालेखाकार का है, यानी अकाउंटेंट जनरल का है। भारत के संविधान में नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूचियां प्रकार जोड़ी गई है। संविधान संशोधन अधिनियमों के द्वारा जोड़ी गई है। भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है? केवल राज्यसभा में उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प को पारित किया जा सकता है। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्तित हुई? प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के अधिनियम द्वारा। संघ का यह कर्तव्य होगा कि वो बाह्य आक्रमण तथा आंतरिक अशांति से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे, ऐसा प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 355 में है। भारतीय संविधान के किस अनुसूची में राज्यों के नाम तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है? प्रथम अनुसूची में दिया गया है। राजनीति के निर्देशक सिद्धांतों में कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? अनुच्छेद इक्यावन संबंधित है। केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति है, इसकी मूल अधिकारिता के अंतर्गत आता है। किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए तो मंत्री परिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के पूर्व मुख्य न्यायाधीश से विचार करना राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी है। अवित्तीय विधेयकों राज्यसभा कितने समय तक रोक सकता है? छह माह तक रोक सकता है। लोकसभा में विरोधी दल के नेता के रूप में मान्यता देने के लिए उसके दल के सदस्यों की संख्या कुल सदस्यों की संख्या के कम से कम कितने प्रतिशत होना चाहिए? दस परसेंट होना चाहिए। मुख्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है। यह वीडियो सीरीज आप सभी को कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और पूरे वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट अपडेट के लिए।